नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्कर डोभाल। दोस्तों, आज palmistry में हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। हम आज देखेंगे हथेली के मंगल पर्वत को। हमारी हथेली में दो जगह मंगल पर्वत होते हैं। इस क्षेत्र को हम निम्न मंगल कहते हैं और इस क्षेत्र को हम उच्च मंगल कहते हैं। ये है इनर मंगल, ये है आउटर मंगल। इनसे हमें पता चलता है कि हमारी जीवन में कितनी Property हम जोड़ पाएंगे, हमारी जो अस्थाई संपत्ति होगी वो कितना हो, कितनी होगी, कितने हमारे पास मकान होंगी, दुकान होंगी या फ्लैट होंगे या ज़मीन होगी, वो कितनी होगी। ये सारी बातें हमें मंगल बताता है। देखिए दोस्तों, ज्योतिष में जो है ना, संपत्ति के लिए जिस ग्रह को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, भूमि और भवन के लिए जो ग्रह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं उसे कहते हैं मंगल। मंगल को ग्रहों में सेनापति माना जाता है। जैसे सूर्य राजा है, बुध और बृहस्पति मंत्री हैं, शनि सेवक है, उसी तरह ये जो मंगल ग्रह है ना, ये ग्रहों का सेनापति है। ग्रहों का सबसे आगे प्रमुख प्लेनेट जो रक्षा प्रोवाइड करता है वह मंगल है। आपके शरीर में कितनी शक्ति है, आपकी शरीर की ऊर्जा कितनी है, आपका आत्मविश्वास कितना है और आपका पराक्रम कितना है, ये हमें मंगल बताता है। ये बात मंगल ही डिसाइड करता है। इसका जो मुख्य तत्व है ना, वो तत्व है अग्नि तत्व। फायर एलिमेंट का मालिक है। हालांकि इसका तीन हिस्सा फायर का होता है और एक हिस्सा इसका, इसका वाटर का होता है, मगर मोटे तौर पर मंगल को अग्नि तत्व का मालिक मानते हैं। और इसका जो मुख्य रंग है वह लाल है। आज हमने लाल रंग से ही इसका जो रेखाओं द्वारा आपको बता रहे हैं। और मंगल की जो धातु है, मंगल की जो मेटल है वो तांबा है। और इसका अनाज है जो मेष राशि और वृश्चिक राशि मंगल की राशियां हैं। दो राशियों का मालिक है, वृश्चिक राशि का और मंग ये मेष राशि का। और मंगल मकर राशि में सबसे ज़्यादा मजबूत होता है और कर्क राशि में सबसे ज़्यादा कमज़ोर होता है। भूमि और भूमि से संबंधित चीज़ों पर मंगल का ही अधिकार होता है। ज़मीन का मालिक भी मंगल है, ज़मीन से निकलने वाली चीज़ों का मालिक भी मंगल ही है और जो चीज़ें ज़मीन से जुड़ी हुई हैं उनका मालिक भी मंगल ही है। इसीलिए मंगल को भूमिपुत्र भी कहा जाता है। मकान, ज़मीन और दुकान बिना मंगल के नहीं मिल सकते हैं। जो फिक्स Property है ना, जो अस्थाई संपत्ति है ना, वो बिना मंगल के मिल पाना असंभव है। चाहे वो मकान हो, चाहे वो दुकान हो, ये मिल नहीं सकते और मंगल के बिना अस्थाई संपत्ति ज़्यादा देर तक नहीं रह सकती है। अगर किसी कारण आपको ज़मीन मिल भी गई, किसी कारण से आपको मकान मिल भी गया और मंगल आपका बहुत फेवरेबल नहीं है, तो आप उसे बहुत दिन तक नहीं रख पाओगे। देर या सबेर उसे बेचने की ज़रूरत आपको पड़ जाएगी। इसीलिए Property का जो मालिक है, Property का जो स्वामी है, वो मंगल है। Property आपके पास मेंटेन रहे, ये बात भी मंगल के ऊपर निर्भर करती है। यदि किसी व्यक्ति का ये मंगल और ये मंगल कमज़ोर है तो संपत्ति का लाभ उसे नहीं मिल पाएगा। यदि किसी जातक के मंगल की कृपा अगर किसी जातक पर हो जाए तो व्यक्ति के पास एक से ज़्यादा अस्थाई संपत्ति हो जाती है। ये हमारा निम्न मंगल, ये उच्च मंगल। अगर इन पे छोटी छोटी रेखाओं से इस त्रिभुजनुमा कुछ बन रहा हो, छोटी छोटी रेखाओं से, तो इसे बहुत शुभ माना जाता है। ऐसे लोग आपने देखे होंगे सेना या पुलिस में काम करते हैं, क्योंकि ये साहस का प्रतीक होता है। दूसरा, निम्न मंगल पर अगर खड़ी रेखाएं इस तरह से कोई खड़ी रेखाएं हैं तो ये शुभ माना जाता है। ऐसे लोग सही समय पर अपने ताकत का इस्तेमाल करते हैं और अपने जीवन में कई नेशनल और इंटरनेशनल प्रतियोगिताओं में सम्मिलित हो जाते हैं और इनको मेडल भी मिलता है। अगर ये उच्च मंगल पे दोस्तों अगर आप देखोगे एक से ज़्यादा खड़ी रेखा हो, इस तरह की रेखाएं हों या इस तरह की ना हो, तो इस तरह की कोई रेखाएं हों तो ये बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसे लोग साहसी और निडर होते हैं।
क्योंकि ये मन को मजबूत करती हैं। इस पर्वत पर ज़्यादा खड़ी रेखाओं का होना शुभ नहीं माना जाता। अगर बहुत ज़्यादा हैं खड़ी रेखाएं, एक से ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, तो इंसान आगे जीवन में असफल रह सकता है। और ज़्यादा रेखाएं होने से जातक गुस्सैल स्वभाव का हो सकता है। कई बार अगर आपके मंगल पे इस तरह की एक ग्रिल नुमा बन रही हो, कुछ अगर ग्रिल नुमा बन रही हो, तो ये संकेत देता है कि जो जातक है बहुत गुस्सा वाला है और गुस्से में कुछ भी कर सकता है। दूसरा, अगर किसी के हाथ में इस तरह की है, इस तरह के चिन्ह बन रहे हैं, तो जातक को चोट का भय रहता है, एक्सीडेंट का भय रहता है। अगर आपके हाथ में भी किसी कहीं इसी तरह के निशान बन रहे हों और बराबर आपको चोट या गुस्से का सामना करना पड़ता है, भले ही बाद में आप पछताना पड़े, तो किसी हस्तरेखा शास्त्री से अपने हाथ को दिखाइए और फलित ज्योतिष में बहुत ही सरल उपाय हैं, उनको कर लीजिएगा तो आपका मंगल सही हो जाएगा और आपका मन भी अच्छा रहेगा और संपत्ति का भी सुख मिलेगा। जो हर इंसान सोचता है कि मेरे पास एक मकान हो, दुकान हो या भूमि हो, वो चीज़ आपको इसी मंगल से मिल जाएगी। दूसरा, अगर चिन्ह की हम बात करें, अगर मंगल पे कहीं भी दोनों मंगलों में से मंगल का ही चिन्ह हो, ग्रह का निशान हो, तो ये अति शुभ माना जाता है। मंगल ग्रह का होना सौभाग्य व सफलता का सूचक माना जाता है। ऐसे लोग अपने जीवन में बहुत सफल और धनाढ्य होते हैं। पैसा भी बहुत देता है मंगल, संपत्ति का मालिक ही मंगल है। अगर किसी जातक की बाहरी मंगल पर रेक्टेंगल इस तरह से छोटी छोटी रेखाओं से बना हो तो ऐसा जातक बहुत अमीर होता है। ये निशान अचानक ही धन लाभ करवाता है और आपके पास अगर धन लाभ हो गया तो निश्चित ही है कि आप अपनी अस्थायी संपत्ति जरूर जोड़ देंगे। मगर कहीं आपका मंगल खराब हो गया, बहुत ही खराब हो गया, इसमें कहीं कट का निशान है, तो ये समझ लीजिए ये आपको हवालात के भी दर्शन करवा सकता है। अगर आपका मंगल बिगड़ा हुआ है तो तुरंत ही इसको सही करने का, शांत करने के उपाय हमें ढूंढने चाहिए। और अगर हम फलित ज्योतिष के अनुसार चलेंगे तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत बढ़िया रहेगा और निश्चित ही इसका फायदा आपको मिलेगा। दूसरा, अगर मंगल पे कहीं आप देखो छोटी छोटी रेखाओं से ऐसे वर्गनुमा एक से ज़्यादा बन रहे हों तो जितने बन रहे होते हैं उतनी Property ये दिखाता है। हाथ में अगर आपने अपनी मकान दुकान को देखना है तो दो तीन जगह से भी आप देख सकते हैं। एक तो अगर बृहस्पति पर्वत पर आपको इस तरह का चिन्ह मिले और हृदय रेखा पर ऊपर उठती हुई लाइनें मिले तो जिस उम्र में ये लाइनें होती हैं उस उम्र तक आदमी अपने दुपहिया वाहन हुआ या चौपहिया वाहन हुआ और मकान का सपना पूरा कर लेता है। दूसरा हमने ये बताया ही मंगल पे छोटी छोटी रेखाओं से रेक्टेंगल बने हो तो भी संपत्ति का लाभ मिलता है, या हृदय रेखा पर इस तरह की कोई रेक्टेंगल का चिन्ह बन रहा हो, चाहे बाहर की ओर हो चाहे अंदर की ओर हो, तो ये भी संपत्ति का लाभ दिलाते हैं। तो दोस्तों ये आज का विषय था मंगल और संपत्ति का लाभ। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।